तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते ही हैं पेट्रोल के प्राइज आज की तारीक में आस्मान पार हैं पर ऐसा क्यों है क्या आप जानते हैं जो पेट्रोल किसी समय में 12 रुपे पर लिटर हुआ करता था आज की तारीक में 110 पार हो चुका है तो आज इस वीडियो में आपके सभी सवालों के जवाब लाए है पेट्रोल और डीजल से जुड़ी कुछ ऐसी facts and information लेकर आए हैं जिसको सुनकर आप चौँक जाएंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो 1856 में युनीस फूट नाम की एक scientist ने एक experiment किया उन्होंने oxygen और carbon dioxide दोनों gases को अलग-अलग tubes में लेक करके उसमें thermometer लगाया और उससे sunlight में रख दिया उन्होंने notice किया कि carbon dioxide जिस tube में थी वो tube बहुत जादा गरम हो चुका था और काफी लंबे समय तक गरम ही रहा और इससे ये conclusion निकाला कि carbon dioxide जो हमारे atmosphere में है वो हमारी earth को एक बहुत ही high temperature दे सकता है तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता ही है oxygen हमारे earth atmosphere में 21% होने की वज़े से ही earth को एक survivalable planet बनाता है पर carbon dioxide का levels इतना जादा भढ़ता जा रहा है कि वो दिन दूर नहीं जब हमें oxygen भी खरीदनी पड़ेगी oxygen mask इतने महेंगे बिखेंगे कि उसकी कोई हद नहीं होगी इस पर नमासुद्दीन सिद्धिकी की एक short film भी बनी है carbon जिसे आप youtube पर सर्च कीजिए बहुत ही interesting है 2050 तक हमारी earth का क्या हाल होने वाला है उस short film में बताया है अब सवाल ये उठता है कि carbon dioxide का levels इतना जादा क्यों भढ़ रहा है क्या क्या वज़े हैं जिस वज़े से भढ़ रहा है और हम लोग क्या कर सकते हैं उसकी रोक थाम के लिए दोस्तों carbon dioxide के level बढ़ने से unexpected weather events बहुत जादा भढ़ते जा रहे हैं जैसे गर्मिया और जादा गरम होती जा रही है सर्दियों में और जादा थंड पढ़ने लगी है natural disasters की frequency बहुत जादा भढ़ती जा रही है और ये सब सिर्फ carbon dioxide जैसी greenhouse gases की भढ़ोतरी की वज़े से जो की climate conditions को continuously change कर रही है pre-industrial era यानी 1850 to 1900 का जो समय था उस समय से compare किया जाए तो global average temperature 2 degree से जादा नहीं होना चाहिए और preferably 1.5 degree तक ही maintain किया जाना चाहिए पर ये reality नहीं है 2 degree से भी जादा कहीं जादा global average temperature भढ़ता जा रहा है because of carbon dioxide जितना जादा average temperature भढ़ता है earth का उतने ही जादा हमें extreme weather events देखने को मिलते हैं सिर्फ एक एक डिगरी से भी सिर्फ एक एक डिगरी भढ़ने से भी हम लोगों को extreme weather conditions का सामना करना पड़ सकता है तो ये carbon dioxide का level एकदम से भढ़ना कैसे शुरू हुआ आईए इसके बारे में जानते हैं तो crude oil के discovery के बाद ये सिलसला शुरू हुआ जब Britain पहली industrialized nation बना तो crude oil से petroleum, gasoline, plastic, naphtha जैसे बड़े-बड़े chemical compounds इन्होंने extract कर दिये जिससे बड़े स्तर पर carbon emission होना शुरू हो गया दोस्तों आप जानते हैं ये crude oil जिसमें 82-87% सिर्फ carbon के compounds ही होते हैं तो आप समझी सकते हैं कि petrol, diesel जैसी compounds जलाने से कितना carbon emit हो रहा है सिर्फ vehicles में ही carbon emission की वज़े से नहीं बलकि industries में भी बड़े स्तर पर carbon emit होता है जिसकी वज़े से global warming होना शुरू हो चुका था आप जानते हैं 86-56 के बाद जो industrial revolution आया है उसके बाद ये carbon emit बहुत बड़े स्तर पर होना शुरू हो गया तो आईए अब इस crude oil की थोड़ी सी history पढ़ लेते हैं कि कैसे इस crude oil के शुरूआत हुई जैसा कि हमें पता है कि Nigeria oil resources में बहुत rich माना जाता है जब ये पहली बर पता चला तो British companies वहां घुज गई और बड़े स्तर पर crude oil को extract करने में लग गई 1956 में crude oil को black gold का भी दर्जा दिया गया और उसी समय दिरू भाई अमानी जैसे बड़े business tycoons ने oil refineries set up कर दी जिसकी वज़े से इंडिया ही नहीं बलकि पूरे world में सबसे अमीर लोगों में शामिल हो गए तो अब सवाल आता है कि आखिर ये crude oil है क्या और कहां पाया जाता है आज से हजारों साल पहले अर्थ पर जब भी कोई natural disaster होता था तो dead organisms अर्थ में दफन हो जाते थे और time के साथ साथ sun की heat की वज़े से ये fossils crude oil में convert हो जाते हैं ये oil जमीन में कम से कम 3500 feet की घहराई में पाया जाता है जो की drilling की extraction process से निकाला जाता है तो अब हम बात कर रहे थे Nigeria की आईए उसकी बारे में कुछ और जानते हैं दोस्तों हम जानते हैं कि Nigeria one of the poorest country में से एक है पर ये उस समय सच नहीं था जब सबसे पहले खोज हुई Nigeria में oil के बड़े-बड़े resources पाए गए हैं तो वहां की लोगों में एक hope आई कि अब health conditions में कुछ improvement होंगे और कुछ बहुत ही positive changes आएंगे और इसी के चलते कुछ time बात Nigeria independent भी हो चुका था Nigeria से अब oil दूसरी countries में भी export किया जाने लगा और oil invent करने वाला Britain सबसे पहली industrialized nation बना फिर जब oil का extraction होना शुरू हुआ तब ये discover हुआ कि oil से release होने वाली gases जिसे हम gasoline भी कहते हैं जिसे oil extract करते समय एक waste product समझा जा रहा था वो हमारे लिए कितना beneficial हो सकता है as a fuel oil के extraction में जो waste product निकलता है gasoline उसे as a fuel use कर सकते हैं और इसी से शुरुआत होई fuels की fuels के invention से पूरा world motion में आ गया है oil की discovery के बाद बड़े-बड़े power plants बने gas stations बने, petroleum extraction plants बने, oil refineries बनी हर कोई अपना investment oil में करना चाहता था पर इसका profit once added था इरान के Persian desert के नीचे जब oil का खाजाना मिला जिसकी वज़े से Middle East countries में oil का boom आ गया पर इरान अपने ही oil से सिर्फ 17% profit ले पा रहा था बाकि पूरा profit British companies ले रही थी और ये one-sided profit इरान को बिलकुल भी acceptable नहीं था जिसकी वज़े से इरान ने British companies को oil extraction के लिए अपनी country में seize कर दिया दोस्तों first world war के शिरुवात घोड सवार सेना और घोडो से की गई थी and it was ended with tanks, trucks and airplanes और इसी वज़े से बिटिश निवी के लिए excess oil पर control होना बहुत जरूरी हो गया था इसलिए उन्होंने private investors के syndicate बना दिये जो पर्जिया के Zagros Mountain में जर्नी के लिए oil research पर जाते थे और वहीं से Anglo-Persian Oil Company Epoch के शुरुवात हुई लेटर ओन जिसका नाम British Petroleum पढ़ा तो ये तो बात हो गई oil की history पर पर आईए अब हम जानते हैं ये oil extract कैसे होता है crude oil से petrol, diesel, gasoline, naphtha ये सारी चीज़े कैसे extract की जाती है दोस्तों जितना आसान ये आपको सुनने में लग रहा है उतनी ही मुश्किल इसकी process होती है और इस मुश्किल process की वज़े से ही ये इतना महेंगा बिकता है हमें लगता है कि petrol companies जमीन से petrol निकाल कर petrol pump तक पहुचाती है पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है petrol और diesel जमीन और समुद्र की काफी गहराई में से निकलने वाले काले और गाढ़े crude oil से बनाते है जिसे हम petroleum भी कहते है दोस्तों petroleum name एक latin word है जिसका मतलब होता है चटानों से निकलने वाला तेल समुद्र के अंदर से निकलने वाले petroleum के लिए floating refineries बनाई जाती है और जमीन में से निकलने वाले petroleum के लिए wells यानि कूए बनाई जाते है ये process बहुत ही मुश्किल होती है क्योंकि इसे निकालने से पहले इसकी खोज करनी होती है कि exactly ये कहां पाया जाएगा और इसी process में कई अर्बो रुपे खर्च हो जाते है इस petroleum में कच्चा तेल होता है जिसे हम crude oil बोलते हैं और इसी crude oil से wax, petroleum, naphtha, gasoline जैसे काफी सारे पदार्थ बनाया जाते हैं इस crude oil को extraction करने के बाद बड़ी-बड़ी refineries company तक पहुचाया जाता है उनमें से एक सबसे बड़ी इंडिया में reliance की है आप जानता ही है दिरुबाई अमानी ने oil की सबसे बड़ी refineries इंडिया में setup की होई है और वहाँ इस crude oil को अलग-अलग cylindrical containers में डाल करके अलग-अलग temperatures पर heat किया जाता है दोस्तों ये अलग-अलग temperature crude oil में मौझूद various chemical compounds को अलग-अलग करना यानि separate करना शुरू कर देता है vaporization की process से आपको पता ही होगा हर एक compound का एक boiling point होता है तो समझ लिज़ जी डीजल को पाने के लिए हमें उसे 260 degree पर heat करना पड़ता है और 40 degree पर हमें petrol मिलता है इस पूरी process को distillation process भी बोलते हैं जिसके उपर हम पूरी detailed video आपके लिए बहुत जल लिकर आने वाले हैं उसमें आपको हम लोग step by step समझाएंगे कि आखिर distillation होता कैसे है उसमें हम लोग क्या-क्या distillation कर सकते हैं क्या-क्या extract कर सकते हैं और इसी distillation की process की वज़े से इसके कीमतیں अलग-अलग होती हैं जिन देशों में इसके oil reserves होते हैं वहाँ ये सस्ता पड़ता है और जिन देशों में इसके oil reserves नहीं होते हैं वहाँ ये महंगा पड़ता है आज दुनिया भर में इसके कीमतیں अलग-अलग हैं क्योंकि manufacturing के साथ-साथ government इस पे tax भी बहुत भारी भरकम लगाती है इंडिया में central and state government मिलकर लगबक 60% tax इस पे लगाती है इसके अलावा भी इसकी कीमतیں हमेशा भड़ती ही रहेंगी क्योंकि ये एक non-renewable source है यानि इसको एक बार use कर लिया तो ये खतम दुबारा use में इस्तेमाल में नहीं लिया जा सकता दोस्तों experts कहते हैं कि जितनी speed में हम crude oil को use कर रहे हैं पेट्रोल और डीजल को use कर रहे हैं उतनी speed में ये करीब 40-50 सालों में दुनिया में खतम हो जाएगा किसानों के tractor से लेकर 5 स्टार के generator तक हर जगे पेट्रोल डीजल यूज होता ही है यानि कि डीजल और पेट्रोल आपके पीछे और आप डीजल और पेट्रोल के पीछे और इसलिए इस पूरे टाइम को हम लोग oil age भी बोल सकते हैं और इसी वज़े से आज के टाइम में इरान, कुवेट और साओधी अरब जैसे देश सबसे अमीर देशों में माने जाते हैं क्योंकि सबसे ज़ादा oil reserves भी इनी देशों के पास हैं दोस्तों अब आप समझी गया होंगे कि world की economy oil पर क्यों based होती है क्योंकि एक सबसे बड़ा energy का resource है आज बले ही solar energy आ गई हो पर इसकी production में भी कहीं न कहीं petrol डीजल जैसे fuel use होते ही हैं तो अब आपको पूरी बात समझ में आ गई होगी कि petrol और डीजल के prices लगातार क्यों बढ़ रहे हैं इसकी पूरी manufacturing की process कहां से इसकी शुरुआत हुई यह सारी facts आपको मैंने बताएं कैसे लगे आप मुझे comments में जरूर बताएं अगर आपको इससे जोड़ी कुछ और information मालूम है तो आप वो भी share करें हमारे साथ comments में क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि crude oil से निकलने वाले carbon emissions हमारे earth पर heat को बढ़ा रहे हैं जो कि global average temperature को बढ़ा रहा है जिसकी वज़े से 2050 तक ये earth survivalable planet नहीं बच पाएगा दोस्तों carbon emission की इतनी बड़ी problem को solve करने के लिए Elon Musk जैसे बड़े business tycoons इस पर काम कर रहे हैं हर साल जितनी गारिया बिकती है petrol डीजल की उतना ही ज़ादा petrol डीजल उसमें use होने लगा है जिसकी वज़े से उतना ही ज़ादा carbon emission भी शुरू हो चुका है इसी वज़े से electric vehicle हमारा future है जिसको Elon Musk ने tap कर दिया है Tesla 1 trillion dollar की market capital को लेकर के बैठी है जो की General Motors, Mercedes, Tata जितनी भी बड़ी car की companies है उन सब को आप एक तरफ रख दीजे और Elon Musk की Tesla को आप एक तरफ रख दीजे ये सारी companies मिलकर भी Tesla की 1 trillion dollar की market cap को meet नहीं कर पा रही है क्योंकि electric vehicle is the future आप देखते ही है पब्लिक ट्रांसपोर्ट में electric vehicles और रिक्षा में आ चुकी है हमारे इन दौर में auto रिक्षा electric vehicle में convert हो चुकी है जिससे काफी हद तक carbon emission कम हो चुका है पर आज भी personal vehicles petrol और diesel पर ही चलते हैं हाली में Elon Musk ने एक बहुती बढ़िया project launch किया है उन innovators के लिए जो इस carbon emission को रोकने के लिए कुछ ऐसा innovate करें जिसके लिए उन्होंने पूरे 100 million dollar की घोशना की हैं सही सुना आपने 100 million dollar अगर आपने कुछ ऐसा बढ़िया इनवेट कर दिया जिससे carbon emissions को रोक सकें या कम कर सकें तो Elon Musk आपको 100 million dollar देंगे अगर आप इस बड़ी problem को solve करना चाहते हैं अर्थ को survivalable planet बनाना चाहते हैं तो आज से ही जुट जाएए इस बड़ी problem को solve करने के लिए कुछ ऐसा innovate करके लाइए जो इस carbon emissions को रोक सकें दोस्तों Elon Musk की इस पूरे प्रोजेक्ट की details उनकी website में मौझूद है जिसके link मेंने description में दे दी है सब्सक्राइब कर दीजी Map Trons चैनल को लाइक कीजिए इस वीडियो को और share कीजिए उन लोगों तक जो आपसे पूछते हैं कि भाई पैट्रोल के prices इतने क्यों बढ़ गए हैं उनको भी मालूम चलना चाहिए इस facts इस information के बारे में Thank you and keep watching Map Trons चैनल